सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब कुशल मंगल होंगे और बहुत मज़े में होंगे। तो बच्चों, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं हिंदी का एक और sample paper. Sample paper of Hindi. तो चलिए आइए शुरू करते हैं। बच्चों, यहाँ हमें इन चित्रों को पहचान कर इनके शब्द लिखने हैं। पहला चित्र है हमारा सड़क। बोलिए सड़क। जिस तरह से हम अक्षर को बोलते हैं, शब्द को बोलते हैं, उसी प्रकार शब्द की व्यंजन की आवाज़ को पहचान कर हमें लिखना है। आपने बोला सड़क, स। स अक्षर से शुरू हुआ, स के बाद आवाज़ आई ड़, स ड़ क। जब आप इस प्रकार बोलकर लिखेंगे तो बहुत ही आसानी से आप शब्द लिख सकेंगे। अगला शब्द देखिए, अगला चित्र है कमल। क, क से शुरू है, क, क के बाद आवाज़ आती है म की और म के बाद आती है ल की। क म ल, कमल। अगला चित्र है पचपन। हिंदी में 55 को कहते हैं पचपन। तो प, प से शुरू होता है अक्षर, प, पच, प के बाद आवाज़ आई व्यंजन च की, प च प न, पचपन। अगला चित्र है मटर का, म ट र, मटर। और अगले चित्र में आप देख सकते हैं बादल हैं, तो बोलिए बादल। जब आपने बोला बादल तो ब किस लिए आपका मुंह कैसे खुला? आ करके। तो इसका मतलब ब अक्षर से शब्द शुरू है और ब के साथ है आ की मात्रा। बा, ब आ बा, the, the के बाद ल की आवाज़ बादल। सड़क सड़क, कमल कमल, पचपन पचपन, मटर मटर, बादल बादल।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मिलान करने का। यहाँ जो चित्र हैं और सामने उसके शब्द लिखे गए हैं, हमें चित्र को पहचानना है और शब्द को ढूंढकर उसे उससे मिला देना है। तो पहला चित्र है हमारा माला। मा ला, ढूंढेंगे माला कहाँ लिखा है, ये म आ ल आ माला। अब माला को मिला देंगे शब्द से। अगला चित्र है हाथ। हा थ हाथ। चित्र को शब्द के साथ मिला देंगे, हाथ। अगला चित्र देखिए, शलगम। शलगम, शलगम। तो चित्र को मिला दिया शब्द के साथ, शलगम। अगले चित्र में देखिए, ये कौन सा फल है? सेब। स ए ब सेब, सेब। अगले चित्र को देखेंगे, ये है ताला। ता ला, त आ ल आ ताला। अब इसको शब्द के साथ मिला दिया। और अगले प्रश्न में हमें करने हैं फलों के नाम। पांच, किन्हीं भी पांच फलों के नाम लिखने हैं आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। स ए ब सेब, क ए ल आ केला, आ म आम, अनार, अ ना र अनार, संतरा, स अन त र आ संतरा। आगे बच्चों रंगों के नाम, किन्हीं पांच रंगों के नाम। ला ल, ल आ ल लाल, काला, क आ ल आ काला, ह र आ हरा, न, ई, ल, आ, नीला, प, ई, ल, आ, पीला, लाल, काला, हरा, नीला, पीला। ये हो गए पांच रंगों के नाम। अगले प्रश्न में देखिए, यहाँ हमें लिखना है शरीर के अंगों के नाम। जो आपके शरीर के अंग हैं, किन्हीं भी पांच अंगों के नाम। तो जो हम सबसे आसानी से लिख सकते हैं, क, आ, का, न, कान, ना, क, न, आ, क, नाक, ह, थ, ह, आ, थ, हाथ, गर्दन, ग, र, द, न, गर्दन, गाल, ग, आ, ल, गाल, कान, नाक, हाथ, गर्दन, गाल। अगले प्रश्न में हमने सब्जियों के नाम लिखने हैं, किन्हीं भी पांच सब्जियों के नाम। मटर, म ट र, मटर, गाजर, गा, ग आ गा, ज र, गाजर, कटहल, क ट ह ल, कटहल, पालक, प आ ल क, पालक, शलगम, श ल ग म, शलगम। फिर यहाँ है यातायात के साधनों के नाम। कोई भी पांच यातायात, यातायात जो हमें एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाते हैं। बस, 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 कार, क आर, कार, न आव नाव, ट्रक, ट र, ट के नीचे क, ट्रक, र एल रेल। और अगले प्रश्न में हमें आ की मात्रा के कोई भी पांच शब्द लिखने हैं। आ की मात्रा, जिस मात्रा को, जिस शब्द को बोलते ही हमारा मुंह खुलता है, आ, वहाँ लगती है आ की मात्रा। जैसे बाग, तो हमारा मुंह ब के साथ पूरा खुला, इसका मतलब ब के साथ है आ की मात्रा। बा ग। माला, मा ला। राजा, रा जा। नाना, ना ना। बाल, बा ल, बाल। तो बच्चों, अब बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में आपको ये सैम्पल पेपर अपनी नोटबुक में करना है और मुझे शेयर करना है। Good bye.